दोस्तों नमस्कार, Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहां पर एक बड़ा सा अपडेट आते देखने को मिल रहा है IRCTC के ऊपर एक बड़ी सी न्यूज़ आते देखने को मिल रही है। तो इस न्यूज़ का स्टॉक पे किस प्रकार से इम्पैक्ट पड़ेगा, स्प्लिट मिलने वाला है तो क्या अभी खरीदें या स्प्लिट का रिकॉर्ड डेट आ जाएगा जब खरीदें, बहुत सारे डाउट है दोस्तों। एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर को वो पूरी चीज़ यहाँ पर आप लोगों को क्लियर होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया है, जाइए उस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे 12 बजे से लेके दोस्तों 1 बजे, 2 बजे और 3 बजे तक लाइव स्ट्रीम चलाया जाता है, जहां पर आप लोगों की सारी हेल्प की जाती है। आप जो जो चीज़ें पूछोगे आप लोगों को वहां पर क्लियर किया जाएगा पूरा स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, तो वो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो जाइए उस चैनल को विजिट करिए और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए जो न्यूज़ है IRCTC के ऊपर वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो businesstoday.in की साइट के ऊपर हम आए हैं, ठीक है। यहाँ पर अपडेशन अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हो क्या लिखा है, railways terminate 30,000 crore private passenger train bid process, fresh train soon। मतलब दोस्तों अभी कुछ दिन पहले भी हमने इस चीज़ का अपडेट आप लोगों को किया था कि गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक जो प्राइवेट ट्रेन्स को लॉन्च करने का यहाँ पर क्या किया था, एक प्रोसेस चालू किया था। रेलवेज क्या लिखा हुआ दोस्तों, रेलवेज टर्मिनेट, मतलब जो 30,000 करोड़ का प्रोडक्ट जो प्रोजेक्ट था प्राइवेट पैसेंजर ट्रेन्स का, ठीक है, उसमें बीडर्स को बुलाए थे। तो मार्केट में लगभग 16 बीडर्स देखने को मिले थे, ठीक है, 16 बीडर्स ने इसमें बिड लगाया था। लेकिन इसको अभी क्या कर दिया दोस्तों, टर्मिनेट कर दिया है, मतलब इसको अभी बंद कर दिया गया है। जो ट्रेन चल रहा था, जो मतलब ये प्राइवेट ट्रेन का जो प्राइवेट पैसेंजर ट्रेन से इनका जो बिडिंग का प्रोसेस चल रहा था, ये काफ़ी दिनों से चल भी रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, इसको बंद कर दिया गया है। क्या बंद कर दिया गया है अभी। तो ये क्यों बंद करा ये हम रीज़न जानेंगे। फ्रेश ट्रेन सून, मतलब यही जो बिडिंग है दोस्तों ये डबल से चालू होगी आगे एक नए सिरे से। अब आगे अपन जानते हैं डिटेल में पूरे न्यूज़ को। सबसे पहले टाइम फ्रेम देख लीजिए, 18 अगस्त का है। तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, the Union Railway Ministry has decided to terminate the organising bidding process private passenger trains after the tepid response for bidders। मतलब दोस्तों जो बीडर्स थे, बीडर्स के तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलते देखने को मिल रहा था, जिसके कारण इन्होंने शायद ये जो प्रोसेस है उसको रोक दी है। अब ये तो आगे और देखते हैं क्या है। अब यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो दोस्तों 12 से 16 बिडर्स आए थे मार्केट में, ठीक है, 12 से 16 बिडर्स आए थे, उनका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं रहा, तो सब बिडर्स क्या हो गए, पीछे हट गए और खाली दो ही बिडर्स मार्केट में बचे थे। एक तो IRCTC का था, ठीक है, और ये प्रोसेस अब रोक दी गई है, ये प्रोजेक्ट रोक दिया गया है और ये प्राइवेट पैसेंजर से रिलेटेड था, ठीक है। ऑब्वियसली बात है दोस्तों, ट्रेन्स का या मान लीजिए रेलवे का कुछ भी काम होगा, पहले उसमें भागीदारी कौन लेगा, IRCTC जरूर लेगा। क्यों लेगा? क्योंकि उसका काम ही यही है। और ये जो सब फंड है ना दोस्तों, ये हमें लास्ट ईयर भी देखने को मिला था इसी सीजन में। जैसे आप देख सकते हो July last year the ministry of railway, मतलब यहाँ पर जब बोला गया था इसी के से रिलेटेड कि प्राइवेट पैसेंजर जो पार्टिसिपेट्स है, ठीक है, इस प्रकार से जो ऑपरेशन है वो किया जाएगा इसके रिलेटेड, तो उस समय मार्केट में बहुत उतार चढ़ाव भी देखने को मिला था और IRCTC के स्टॉक में भी एकदम धमाका देखने को मिला था, क्योंकि IRCTC किसी भी रेलवे प्रोजेक्ट में दोस्तों नंबर 1 पे रहता है, ठीक है, या नंबर 1 पे रहता है। उम्मीद सबसे ज़्यादा इसी की रहती है कि यही वो होगी बीड या मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट यही जीतने वाला है। खैर अभी तो यहाँ पर पूरी तरीके से कैंसिल होते देखने को मिल रहा है। तो IRCTC के स्टॉक पे इंट्राडे में क्या परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, लॉन्ग टर्म में क्या परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, ठीक है, क्या स्टॉक से दूरी बना ले, मतलब बहुत सारे अलग अलग यहाँ पर क्या जो दिक्कत है वो सामने आ जाती है। अगर आप देखें तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा 16 फर्म है, 16 फर्म शोइंग इंटरेस्ट, मतलब देख दोस्तों 16 कंपनी थी जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया था इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड। आप देख सकते हो GMR highway, ठीक है, एक ये Indian railway catering and tourism जिसे हम IRCTC नाम जानते हैं, IRB infrastructure development, ये भी कंपनी थी, कुछ मेन मेन जो कंपनी उनको हाईलाइट किया गया है, ठीक है। आप देखिए तो cube highway and infrastructure, IIP PT limited, CFA India private limited, ये कंपनियां थी दोस्तों कुछ मेजर जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया था इस बिडिंग में। लेकिन अभी ये सब कंपनियां पीछे हट गई थी, मात्र IRCTC और एक और कंपनी जो आपको अपडेट करता हूं कौन सी कंपनी थी, इसका नाम यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो this number signification reduct in the recently held RFP strain financial bidding, मतलब फाइनेंशियल बिडिंग जो थी ओनली 2 बिडर्स, देखिए ओनली 2 बिडर्स, ठीक है, जो कंफर्म थे कि अब यही दो बिडर बचे हैं, जैसे एक IRCTC था और दो दूसरा था वो था मेगा इंजीनियर, ठीक है, ये मेगा इंजीनियर ये दूसरी कंपनी थी, खाली फर्स्ट IRCTC और एक मेगा इंजीनियर, मतलब ये दो ही बिडर्स मार्केट में बचे हुए थे खाली। बाकी जितने 14 फर्म थे वो पूरी तरीके से पीछे हट गए थे, क्योंकि उनका कुछ होगा दिक्कत जिसके कारण ये पीछे हट गए थे। तो गवर्नमेंट ने सोचा कि अब ये पीछे हट गए हैं, रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दिखने को मिल रहा, तो डेफिनेटली क्या होता है, अब हम इसको क्लोज़ कर देते हैं, आने वाले समय में एक बार फिर से इसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए बाकी के 14 जितने भी फर्म थे उन्होंने तो बैकआउट कर लिया था। क्यों कर लिया था, जैसे आप देख सकते हो केटिंग कंसेशन रूल्स फेवर, favours Indian railway, मतलब सीधे तौर पे लिखा हुआ है कि जो गवर्नमेंट ने सोची साजी ये पूरी तरीके से रणनीति बनाई थी, प्लानिंग बनाई थी, इसका फ़ायदा किसको होता दोस्तों, पूरा इंडियन रेलवे को होता, ना कि दोस्तों प्राइवेट लेंडर को होता। जिसके कारण उन्होंने भी सोचा कि हम बीड लगा रहे हैं तो ये बीड का हमें क्या फ़ायदा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब मान लीजिए इंडियन रेलवे है, इंडियन रेलवे और यहाँ पर एक प्राइवेट लेंडर है, ठीक है, उसने बीडे लगा के चलो ठीक है जो पैसेंजर ट्रेन से उनको चालू करवा दी। अब उसको कुछ फ़ायदा नहीं दिखेगा यहाँ पर, तो वो यहाँ पर बिडिंग आगे क्यों बढ़ाएगा। अब इससे तो सीधा तौर पे जो रूल लिखा हुआ है उसका जो फेवर है वो तो पूरा इंडियन रेलवे को ही देखने को मिल रहा है। अब ये जो पूरा न्यूज़ है और railway ministry officially today business, मतलब यहाँ पर जो ऑफिशियली अनाउंसमेंट हुआ था रेलवे के तरफ से, ठीक है, जो रेलवे मिनिस्टर है उन्होंने यहाँ पर पूरी तरीके से अनाउंसमेंट करके दिया है कि क्यों दिक्कत है इनको, ये बिडिंग हमें क्यों बंद करना पड़ी, ये सब चीज़ यहाँ पर पब्लिश करना पड़ा। तो आप देख सकते हो, आपको अब ये न्यूज़ पता चल रही है। और उसके बाद अगर देखा जाए तो फिर मिनिस्ट्री ने ये भी बताया कि जो फ्रेश बीडर है वो एक बार फिर से बुलाए जाएंगे, ठीक है, और एक बार ये सभी प्रोसेस फिर से चालू होगी। तो देखा जाए दोस्तों तो कंडीशन देखिए, कोविड-19 के कारण भी काफ़ी ख़राब हुई थी रेलवे की, ठीक है, कुछ वो भी डर सता रहा होगा इनको। और उसी के साथ साथ अगर देखा जाए तो जो परफॉर्मेंस है रेलवे का वो भी काफ़ी अच्छा है एक प्रकार से देखा जाए तो 50-50 चांस था खरीदे या नहीं खरीदे, एक असमंजस में थी। और IRCTC ये तो दोस्तों इसका तो पूरा कंट्रोल ही इंडियन रेलवे के हाथ में, ठीक है, ये तो एक ऑब्वियसली बात है कि कहीं पर भी रेलवेज़ का काम होगा IRCTC का नाम तो पहले देखने को मिलेगा। तो अब यही इमेज क्रिएट होती है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट था दोस्तों, ये अगर IRCTC पा लेता तो साथ में तो मोमेंटम मिल ही रहा है, स्प्लिट का न्यूज़ भी एकदम गर्मा गर्म था तो मज़ा आ जाता। लेकिन अब एक तरफ नेगेटिव न्यूज़ हो चुका है, एक तरफ पॉजिटिव न्यूज़ हो चुका है, तो क्या करे, ये बहुत सारी दिक्कत यहाँ पर माइंड में क्रिएट कर देता है। अगर हम देखें तो आप देख सकते हो IRCTC का जो परफॉर्मेंस है मार्केट में वो तो अच्छा खासा तगड़ा देखने को मिल रहा है, ये तो कोई दोहराए की बात नहीं है, वो तो एक नॉर्मल सी न्यूज़ थी, आती है और चले जाती है। देखिए डबल से आएगी, कैंसिल हो गई कोई दिक्कत नहीं, डबल से आने वाली है। और वैसे नॉर्मली जो भी कॉन्ट्रैक्ट रहते हैं, जो भी प्रोजेक्ट रहता है वो IRCTC को ही मिलता है। तो एक प्रकार से अगर देखा जाए तो IRCTC दोस्तों इंडियन रेलवे की जितनी भी कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है ना, सबका एकदम हेड देखने को मिल रहा है। मतलब आप बोल सकते हो कि IRCTC पूरे इंडियन एक ग्रुप ही बना दो, चलो मान लो रेलवे ग्रुप बना दो, रेलवे इंडस्ट्री बना दो या रेलवे सेक्टर बना दो, कुछ भी बना दो, उसमें IRCTC leader बन चुका है। जैसे बैंकिंग सेक्टर में HDFC bank है, ठीक है, उसके बाद फाइनेंस सेक्टर में बजाज फाइनेंस सबसे ऊपर बैठा हुआ है, FMCG sector में HUL है, ठीक है, स्टील सेक्टर में भी अच्छा दिग्गज है, फार्मा सेक्टर में भी अपना दिग्गज है, IT sector में भी अपना दिग्गज है। तो आप इंडियन सेक्टर में, रेलवे सेक्टर में भी बोल सकते हो कि IRCTC अब दिग्गज बन चुका है, ठीक है। तो ये दिग्गज है, ये दिग्गज है मतलब सभी जन इस पर फोकस करेंगे, क्योंकि आप अगर देखेंगे तो लास्ट 5 दिन में देखिए 5% का परफॉर्मेंस है, लास्ट एक साल एक महीने में 14% का, लास्ट 6 महीने में 62% का है, लास्ट एक साल में देखेंगे 99 से 100% का रिटर्न है, लास्ट 5 साल का परफॉर्मेंस, 5 साल पहले तो खैर कंपनी मार्केट में आई नहीं थी और जब भी से आई है 2019 से आई, ठीक है, जब से अभी तक एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस मार्केट में दर्ज करके कंपनी खड़ी है। तो दोस्तों बिल्कुल भी आप ये न्यूज़ जो आई है इसको इग्नोर मत करिए, आप लोगों को फ्रेश बाइंग करना है, ये प्राइस से कर सकते हो। हो सकता है कि दोस्तों जब तक रिकॉर्ड डेट आ जाए स्प्लिट का, जब तक ये स्टॉक 3000 के ऊपर को जाए। तो इसी चीज़ का अगर आप लोगों को फ़ायदा उठाना है, जब भी तो हम बोलते हैं शेयर होल्डर की लॉटरी लगी, जो पुराने शेयर होल्डर है उनकी लॉटरी लगती है। जैसे मान लीजिए अभी ये शेयर चल रहा है, शेयर चल रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ट्रेडर्स बैठे हुए हैं प्रॉफिट में, ठीक है। अब एकदम से कंपनी प्लानिंग बनाती है, चलो बोनस दे रहे हैं, बोनस दे रहे हैं तो स्टॉक अच्छा भाग जाता है, ठीक है। अब बोनस का अनाउंसमेंट हो गया, उस दिन भी भाग गया, ठीक है। बोनस का यहाँ पर अनाउंसमेंट हो गया, हम बोनस देंगे, कितने पे कितना बोनस देंगे यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ, अभी रिकॉर्ड डेट नहीं आई, फिर स्टॉक चलता है, फिर रिकॉर्ड डेट आती है। मतलब इतनी जगह का फायदा शेयर होल्डर, जो पुराने शेयर होल्डर रहते हैं उनको मजा मिलता है, ठीक है। बाकी बोनस का पता चलता है कि हाँ ये कंपनी बोनस देने जा रही है, बहुत सारे जन यहाँ पर खरीदते हैं, बहुत सारे जन यहाँ पर, तो ये जो गैप रहता है ये सब छूट जाता है। तो यही दोस्तों IRCTC के शेयर होल्डर के साथ भी हुआ है, ठीक है। प्रीवियस का तो छूट गया है, अभी भी आप लोगों के पास मौका है। अभी क्या हुआ दोस्तों, अभी मान लीजिए एक बार उन्होंने क्या किया था, स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था, हम स्प्लिट देने जा रहे हैं, कितने पे कितना स्प्लिट दिया यहाँ पर, अब रिकॉर्ड डेट बचा है, तो रिकॉर्ड डेट से पहले भी आप अगर खरीद लोगे कोई दिक्कत नहीं है। बढ़िया सा दोस्तों एक शेयर पे 5 शेयर मिलने जा रहा है, जिसका जो ग्रोथ है आगे फ्यूचर में देखने को मिलेगा। अगर मान लीजिए 3000 रुपये से भी स्प्लिट होता है तो एक शेयर पे 5 शेयर, मतलब इसका लगभग प्राइस जो है ना वो लगभग 6 हो जाएगा, 600 रुपये के आसपास आ जाएगा। 600 रुपये से फिर भागना चालू किया तो मोमेंटम फिर मिल जाएगा। तो जिसके लिए दोस्तों IRCTC को इग्नोर हम बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ये न्यूज़ आया है, इस न्यूज़ का 1 या 2 दिन इंपैक्ट पड़ेगा, तीसरे दिन से स्टॉक एक बार फिर से अपनी रेंज में आ जाएगा, अपने रंग में आ जाएगा और मोमेंटम वापस जनरेट कर देगा, ठीक है। तो ये अपडेशन अगर आप लोगों को पसंद आया हो, आप लोगों के बहुत सारे डाउट थे वो तो यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे 90% तक, ठीक है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इसी प्रकार का मार्केट अपडेट हम डेली बेसिस पे आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।